हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग UP Police Constable एग्जाम 2024 में पूछे जा सकने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, ये सारे क्वेश्चंस हमारे आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले प्रश्नों के सभी टॉपिक्स, प्रश्नों के लेवल व प्रश्नों के ट्रेंड्स, इसके अलावा दोस्तों आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में पूछे गए प्रश्नों को पूरी तरह से एनालाइज करके बनाया गया एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो दोस्तों आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि UP Police Constable के रिटन एग्जाम में आप लोग अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, उत्तर प्रदेश में आयोजित राष्ट्रीय जलवायु सम्मेलन 2023 का शुभारंभ किसने किया? यूपी करंट का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्कुल आपके ट्रेंड में है। क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश में आयोजित राष्ट्रीय जलवायु सम्मेलन 2023 का शुभारंभ किसने किया? करेक्ट आंसर होगा योगी आदित्यनाथ ने। अब दोस्तों चूंकि हमारा यूपी जीके यानी करंट से क्वेश्चन आया हुआ है, तो इस टॉपिक से जितने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनेंगे हम लोग यहीं पे कवर करेंगे। यही हमारे प्रिपरेशन की स्ट्रेटजी हो गई दोस्तों कि जिस भी टॉपिक्स को हम लोग उठाएंगे उस टॉपिक्स के अधिकांश प्रश्नों को पूरे एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ वहीं पे कवर करेंगे। तो ध्यान देंगे, सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड रखे गए हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में उत्तर प्रदेश की पहली महिला पुलिस कमिश्नर कौन बनी है? तो लक्ष्मी सिंह है। ध्यान दीजिएगा, एक एक क्वेश्चन को बारीकी से समझने का प्रयास कीजिएगा। हाल ही में उत्तर प्रदेश की पहली महिला पुलिस कमिश्नर कौन बनी है? तो लक्ष्मी सिंह है। अगला है, भारत के किस राज्य ने लड़कियों के लिए आत्मरक्षा योजना की शुरुआत की है? तो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा किया गया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, सरकारी विभागों में 2030 तक 100% इलेक्ट्रॉनिक वाहनों को शामिल करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बनेगा? तो उत्तर प्रदेश बनेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला, राष्ट्रीय युवा सर, युवा पुरस्कार 2023 के लिए अवधेश कुमार को चुना गया है। अब एक क्वेश्चन यहीं से निकल आता है जो कि स्टेटिक जीके में जुड़ जाता है। क्वेश्चन क्या है? राष्ट्रीय युवा पुरस्कार 2023 के लिए किसे चुना गया? अवधेश कुमार को। अब आगे बढ़िएगा इसी में, इनका संबंध उत्तर प्रदेश के किस जिले से है? तो लखनऊ से, ध्यान रखेंगे। इसलिए मैं रिवीजन के लिए बोलता हूँ, क्वेश्चन कई ट्रेंड से घुमा के पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, तो थोड़ा सा दबाव भी हो जाता है। तो वहाँ पे दोस्तों अगर आप, क्या होता है कि एग्जाम कि पहले दोस्तों अगर क्वेश्चंस को पूरी तरह से प्रिपेयर नहीं रखते तो क्वेश्चन अगर थोड़े से घुमा दिए गए तो आप दोस्तों कंफ्यूज हो जाते हैं, कंफ्यूज में गलतियां होने की संभावना हो जाती है। और ऐसे में दोस्तों अगर गलतियां हो जाती हैं, दो ही चार क्वेश्चन में मैं मान लेता हूं जो आपको आते थे लेकिन रिवीजन की वजह से गलत हो गए, तो दो चार क्वेश्चन में आप लोग समझ सकते हैं बात बन भी सकती है और बात बिगड़ भी सकती है। अगला क्वेश्चन क्या है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने स्कूल चलो अभियान 2023 लॉन्च किया है? तो ये भी उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा किया गया है। अगला क्या है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा पीपीपी मॉडल पर कितने जिलों में मेडिकल कॉलेज खोलने का निर्णय लिया गया है? तो टोटल 16 जिलों में। पीपीपी मॉडल आप लोग सुने होंगे दोस्तों, पब्लिक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, यानी जिसमें सरकारी व निजी दोनों क्षेत्र दोस्तों वर्क करते हैं। अगला क्या है, हाल ही में किसे भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया? तो योगी आदित्यनाथ को किया गया है। किन्हें? योगी आदित्यनाथ को। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्या है दोस्तों? हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा वन वर्ल्ड टीबी समिट 2023 का उद्घाटन कहां पर किया गया? तो वाराणसी के रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर में। अब इसी क्वेश्चन को घुमा के तीन चार क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं। क्वेश्चन को इस तरह से डिजाइन किया जाता है कि कई क्वेश्चन आपके ये क्वेश्चन में जुड़ जाएं, आप कम से कम समय में पूरी तरह से दोस्तों प्रिपेयर हो सकें। तो क्वेश्चन क्या बनाया गया? हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा वन वर्ल्ड टीबी समिट 2023 का उद्घाटन कहां पर किया गया? तो वाराणसी के रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर में। अब इसे से मिलता जुलता थोड़ा सा देखेंगे। भारत ने टीबी उन्मूलन का लक्ष्य 2025 तक रखा है, वह विश्व का टीबी उन्मूलन का लक्ष्य 2030 तक रखा गया है। दोनों अपडेटेड हैं, ध्यान रखेंगे। आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों? उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा स्वच्छ भारत मिशन 2023 के लिए कितने तीर्थ शहरों का चयन किया गया है? तो टोटल सात शहरों का चयन किया गया है। कौन कौन से? अयोध्या, वाराणसी, मथुरा, प्रयागराज, गोरखपुर, मिर्जापुर और कुशीनगर। इनको याद रखिएगा दोस्तों, क्योंकि क्वेश्चन अगर घुमा दिया जाए, इसी में कोड डाल दिया जाए क्वेश्चन और ऑप्शन बना के, या फिर एलिमिनेशन के लिए दे दिया जाए कि किन निम्न में से किन राज्यों का दोस्तों किन शहरों का चयन नहीं किया गया है, तो इसमें से दोस्तों अगर आप शहरों की याद नाम याद नहीं रखते तो ऐसे क्वेश्चन आप लोग सॉल्व नहीं कर सकते। अगला क्या है? केंद्र सरकार ने केंद्रीय बजट 2023-24 में उत्तर प्रदेश की किस योजना को देश भर में विस्तार करने की घोषणा की है? तो कौन सी योजना है? एक जिला एक उत्पाद योजना। अब यही क्वेश्चन पलट दिया जाए, डायरेक्टली थोड़ा सा पूछ लिया जाए, एक जिला एक उत्पाद योजना किस राज्य सरकार की योजना? तो उत्तर प्रदेश। ऐसे भी क्वेश्चन बन जाते हैं तुरंत। अगला क्या है? 2023 में कितने लोगों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो टोटल 106 लोगों को किया गया है। कितने? 106 लोगों को। अब आगे चलते हैं, इसी में नोट देखिएगा, जिस जिनमें पद्म विभूषण से छह लोगों को सम्मानित किया गया, पद्म भूषण से भी छह लोगों को सम्मानित किया गया और पद्मश्री से इक्यानवे लोगों को सम्मानित किया गया। पूरी तरह से प्रिपेयर रहिएगा। एक एक क्वेश्चन के कितने मायने होते हैं आप लोग जानते हैं, इसीलिए मैं बार बार बोलता हूँ प्रिपरेशन आप लोग कहीं से भी करें, ऑनलाइन करें या फिर ऑफलाइन करें, आपके जो पाठ्यक्रम है आपके सिलेबस में जो पूरी तरह से मेंशन किया हो उनको प्रिपेयर रखें, पूरी तरह से फोकस रखें, हो सके तो नोट डाउन कर लें। और जब आप प्रिपरेशन करें आप देखें कि वो सारे टॉपिक्स जो हमारे एग्जाम्स में के लिए इंपॉर्टेंट हैं, जहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाने हैं, वो हमारे कवर हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं। अगर नहीं हो रहे हैं तो इसी प्रिपरेशन का अर्थ नहीं निकलने वाला है, इसलिए उन पर पूरी तरह से फोकस रखें। और जब भी आप लोग किसी भी वीडियोस को ओपन करें तो ऐसा ना कहें दोस्तों एक मिनट देखेंगे, दो मिनट देखेंगे, स्किप कर देंगे, कोई बात नहीं बनेगी। या फिर कोई भी वीडियोस आप देखते हैं पढ़ते चले जा रहे हैं, पढ़ते चले जा रहे हैं, समझ नहीं पा रहे हैं कहाँ से पढ़ रहे हैं, बस पढ़ते चले जा रहे हैं, इसका भी अर्थ नहीं जब तक आप पाठ्यक्रम को पूरी तरह से फोकस नहीं करेंगे और हर टॉपिक को कवर करने का प्रयास नहीं करेंगे। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, काफ़ी इंतजार के बाद में वैकेंसी आई हुई है, अच्छी खासी वैकेंसी भी है, अब इसको ऐसे ही अपने हाथ से न जाने दें। अगला क्या है दोस्तों, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने किन धार्मिक स्थलों को जोड़ने के लिए वंदे भारत मेट्रो चलाने का निर्णय लिया है? तो प्रयागराज, अयोध्या और वाराणसी को जोड़ने के लिए। ये भी सुपर क्वेश्चन है, हमारे द्वारा आप लोगों को 100% दोस्तों दिया जा रहा है। अब जिम्मेदारी आप लोगों की है। अभी एक पीडीएफ के बारे में भी बात करते हैं जो कम से कम समय में, कम से कम समय में इस तरह से दोस्तों डिजाइन किया गया है कि आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर हो सकते हैं अगर उस पर काम करते हैं। अगला क्या है, हाल ही में उत्तर प्रदेश में आयोजित ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2023 का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया है। तो डायरेक्टली क्वेश्चन इसी में बना दें, ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2023 का उद्घाटन भारत के किस राज्य में किया गया? तो उत्तर प्रदेश में। डायरेक्टली क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट बन जाता है, तो इसलिए रिवीजन मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। और अगर पीडीएफ लेते हैं तो मैं कहूँगा बेटर होगा कि उनका प्रिंट आउट निकलवाने का प्रयास करें, उसके बाद अंडरलाइन लगा के स्टडी करें, पुनः एक बार रिवीजन जरूर करें। इतना कर लेते हैं तो कम से कम समय में बिना इधर उधर भटके एक अच्छी प्रिपरेशन आप लोगों की दोस्तों कंप्लीट हो जाती है। आगे चलते हैं हम लोग, क्वेश्चन क्या है दोस्तों, उत्तर प्रदेश के किस जिले में, क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश के किस जिले में पूर्वांचल का पहला अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनाया जाएगा? तो ये वाराणसी में। करंट यही सॉल्व कर रहे हैं यूपी के। नेक्स्ट, हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस जिले में ताज महोत्सव का आयोजन किया गया है? तो आगरा में। और वैसे भी स्टेटिक जीके का भी क्वेश्चन है, ये डायरेक्टली पूछा जाता है ताज महोत्सव का आयोजन, या दोस्तों जो भी पूछ लिया जाए घुमा के ताज महोत्सव का कार्यक्रम उत्तर प्रदेश के किस जिले में आयोजित होता है या मनाया जाता है, तो आगरा है, आप लोग ध्यान रखेंगे। अब इसको करंट से भी जोड़ दिया गया है यहाँ पे ताकि पूरी तरह से प्रिपेयर हो सकें। अगला क्या है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में प्रदेश की पहली सेमीकंडक्टर निर्माण इकाई लगाई जाएगी? तो गौतम बुद्ध नगर में। कहाँ पे? गौतम बुद्ध नगर में। अगला देखिएगा, उत्तर प्रदेश के किस जिले में अम, पहला अमृत सरोवर बना है? तो रामपुर पटवई में है। एग्जैक्ट लोकेशन भी डाल दिया गया है, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश का पहला आदिवासी संग्रहालय किस जिले में बनाया जा रहा है? तो बलरामपुर में। कहाँ पे? बलरामपुर में। अब थोड़ा सा नोट देखेंगे जो इसी क्वेश्चन का है, यह संग्रहालय थारू जनजाति से संबंधित है। ध्यान रखेंगे, डायरेक्टली क्वेश्चन घुमाया जा सकता है कि बलरामपुर में स्थित आदिवासी संग्रहालय किस जनजाति से संबंधित है? तो थारू जनजाति से। इसमें थारू जनजाति के बारे में समस्त जानकारी मिलेगी। आगे चलते हैं, अगला है उत्तर प्रदेश में आयोजित राष्ट्रीय जलवायु सम्मेलन 2023 का शुभारंभ किसने किया? तो योगी आदित्यनाथ के द्वारा किया गया। सुपर क्वेश्चन है। और उत्तर प्रदेश के किस जिले में विश्व का पहला गिद्ध संरक्षण केंद्र का निर्माण किया गया? तो महाराजगंज में किया गया। ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। ये थे यूपी करंट के क्वेश्चन जिनको हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। आगे चलते हैं, थोड़ा सा पीडीएफ के बारे में बात करते हैं, पुनः हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। ध्यान दीजिएगा, चार पीडीएफ यहाँ पे हमारा लगा हुआ है। सबसे पहले UP Police Constable के बारे में ही बात कर लेते हैं, जिसका यहाँ पे हम लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं। इसमें आपका जो पाठ्यक्रम दोस्तों gk gs आपका जनरल साइंस भी शामिल है, करंट अफेयर्स, पुलिस व्यवस्था से संबंधित सामान्य सचेतता के क्वेश्चंस, आपका पूरा यूपी स्पेशल, उसके बाद में दोस्तों सामान्य हिंदी, इनके पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 40 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट किया जा रहा है। पेड फीस हंड्रेड रुपीज रखी गई। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने है, जहां पे आप मैसेज कर पीडीएफ ले सकते हैं या पीडीएफ के बारे में डायरेक्टली इस पर कॉल करके बात भी कर सकते हैं। कम से कम समय में दोस्तों आपके प्रिपरेशन को अच्छे ढंग से कंप्लीट करने में ये पूरे दमखम लगा के बनाया गया है। नेक्स्ट पीडीएफ के बारे में बात करते हैं दोस्तों, एसएससी जीडी 2024 के बारे में। 20 फरवरी से एग्जाम स्टार्ट हो रहा है, आप लोग जानते हैं। इसमें जो आपका पाठ्यक्रम है gk gs आपका दोस्तों जनरल साइंस है, करंट अफेयर्स, सामान्य हिंदी, इनके पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 25 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट किया गया। पेड फीस फिफ्टी रुपीज़ रखी गई। व्हाट्सएप नंबर आप लोगों के सामने है। बिहार एसएससी के बारे में बात करें, सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, करंट अफेयर्स टोटल 25 पीडीएफ में कंप्लीट कर दिया गया है। पेड फीस फिफ्टी रुपीज़ है। व्हाट्सएप नंबर आप लोगों के सामने है। सारे पीडीएफ दोस्तों कम से कम समय में एक अच्छी प्रिपरेशन आप लोगों को दे सकते हैं। लास्ट पीडीएफ के बारे में बात करेंगे यूपीपीएससी आरओ 2023 के पीटी एग्जाम का, जिसमें दो पेपर करवाए जाएंगे। 140 क्वेश्चन आपका सामान्य अध्ययन, 160 क्वेश्चन आपके हिंदी से पूछे जाएंगे। इनके पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 25 पीडीएफ के जरिए क्लियर किया जा रहा है। व्हाट्सएप नंबर आप लोगों के सामने है। अब ध्यान दीजिएगा, UP police constable SSC GD और बिहार एसएससी मैथ और रीजनिंग आपका बचता है। आप इनके वीडियोस देखे ऑलरेडी प्रैक्टिस कर लेते हैं तो कम से कम समय में बिना भटके इधर उधर एक अच्छी प्रिपरेशन कंप्लीट हो जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों कहाँ से आया है, ध्यान देंगे आप लोग। क्वेश्चन क्या है, बमरौली हवाई अड्डा उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? करेक्ट आंसर होगा प्रयागराज में। कहाँ पे स्थित है? प्रयागराज में। अब ध्यान दीजिए क्वेश्चन कहाँ से आया हुआ है, यूपी जीके से आया हुआ है, यानी करंट का नहीं, करंट का हम लोगों ने सॉल्व कर लिया है। तो यूपी जीके के हम लोगों ने क्वेश्चंस देखे, उनका आंसर दिया। अब इस टॉपिक से जितने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं यहीं पे हम लोग कवर कर लेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड हैं, ध्यान दीजिएगा। पहला क्या है, चकेरी हवाई अड्डा उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये कानपुर में स्थित है। कहाँ पे? कानपुर में। अब थोड़ा नोट देखिएगा, एक बाबतपुर हवाई अड्डा जो कि वाराणसी में स्थित है, ये क्वेश्चन बन गया। बाबतपुर हवाई अड्डा कहाँ पे स्थित है? उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो वाराणसी में। अब आगे देखिएगा, इसको करंट से जोड़ा गया है। वर्तमान में इसका नाम बदलकर लाल बहादुर शास्त्री हवाई अड्डा कर दिया गया है। ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। हम लोग जानते हैं दोस्तों बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस के नाम, प्लेसों के नाम चेंज किए गए हैं, तो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है उनको भी कवर करना आवश्यक है। अगला क्या है हमारा, हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलह कुल उत्सव प्रदेश में कहाँ पर मनाया जाता है? तो आगरा में मनाया जाता है। नेक्स्ट है सैयद सालार मेला उत्तर प्रदेश के किस जिले में आयोजित होता है? बहराइच में होता है। और देवा शरीफ मेला उत्तर प्रदेश के किस जिले में आयोजित होता है? तो बाराबंकी में होता है। कहाँ पे होता है? बाराबंकी में। चलते हैं आगे दोस्तों हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है, उत्तर प्रदेश की क्वेश्चन क्या रखा गया है, उत्तर प्रदेश की गोविंद सागर परियोजना को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो रिहंद बांध परियोजना के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना कब लागू की गई थी? उन्नीस सौ बानवे में, ध्यान रखेंगे। अगला है केंद्रीय बकरी अनुसंधान केंद्र उत्तर प्रदेश में कहाँ पर अवस्थित है? मथुरा में। अगला है उत्तर प्रदेश में कौन सी मिट्टी सर्वाधिक क्षेत्र में पाई जाती है? तो जलोढ़ मिट्टी है। नेक्स्ट उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो बेतवा नदी पर। ध्यान रखेंगे, प्रिपेयर रहेंगे पूरी तरह से। नेक्स्ट उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय कथक संस्थान कहाँ पर स्थित है? लखनऊ, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप लोग जानते हैं यहाँ का शास्त्रीय नृत्य है कथक। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थान कौन सा है? तो कौशाम्बी है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश में प्रसिद्ध नौचंदी मेले का आयोजन किस जनपद में होता है? तो मेरठ में होता है। अगला क्वेश्चन है, आगरा लखनऊ एक्सप्रेस वे नाम आप लोग सुने हैं कि लंबाई कितनी है? तो 302 किलोमीटर है। नोट देख लेंगे यहीं पे। या छह लेन वाला एक्सप्रेस वे है, छह लेन क्या ध्यान रखेंगे, ये भी डाल दिया गया क्वेश्चन में, जो आगरा को लखनऊ से जोड़ता है। आगे चलेंगे हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, भारतवर्ष में क्वेश्चन क्या रखा गया है, भारतवर्ष में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ की गई थी? तो पंतनगर में। यूपी स्पेशल का मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब नोट देख लेंगे, भारत का पहला कृषि विश्वविद्यालय 1960 में पंतनगर में स्थापित किया गया था, जिसका नाम गोविंद वल्लभ पंत कृषि विश्वविद्यालय है। ये आप लोग ध्यान रखेंगे। चलते हैं दोस्तों हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कहाँ से उठाया गया, ध्यान देंगे आप लोग, आर्ट एंड कल्चर से उठाया गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। महाबलेश्वर मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है? करेक्ट आंसर होगा महाराष्ट्र में। ऐसे क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं दोस्तों। यूपी स्पेशल को भी इसमें पूरी तरह से शामिल कर लिया गया है, ध्यान रखेंगे आप लोग। एक ही टॉपिक में लगभग दो मिनट के अंदर इस टॉपिक को हम लोग पूरी तरह से खत्म करने वाले हैं। तो क्वेश्चन था, महाबलेश्वर मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है? करेक्ट आंसर होगा महाराष्ट्र में। अब एक साथ देखिएगा, प्रमुख इमारतें मंदिर के नाम एक तरफ दिए गए हैं और स्थिति यानी कहाँ पे स्थित है एक तरफ दिया गया है। एग्जैक्ट लोकेशन भी डाल दिया गया है कि क्वेश्चन में वही अगर ऑप्शन में पूछा जाता है तब भी आपके क्वेश्चन मिस ना हो। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्या है, अजंता एवं एलोरा गुफा जो कि औरंगाबाद महाराष्ट्र में स्थित है। अगला है शांति निकेतन जो कि बीरभूम पश्चिम बंगाल में स्थित है। एलिफेंटा गुफा मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है। कहाँ पे? मुंबई महाराष्ट्र में। अगला क्या है दोस्तों, महाबलीपुरम मंदिर मोस्ट इंपॉर्टेंट मामल्लपुरम तमिलनाडु में स्थित है। सांची का स्तूप रायसेन मध्य प्रदेश में स्थित है। अब मध्य प्रदेश तो सभी लोग जानते हैं, लेकिन दोस्तों थोड़ा सा और एग्जैक्ट पूछा जाए तो क्या कहेंगे, रायसेन अगर ऑप्शन में दे दिया गया। नेक्स्ट, लिंगराज मंदिर भुवनेश्वर ओडिशा में स्थित है। सूर्य मंदिर जिसे काला पैगोडा भी कहा जाता है कोणार्क ओडिशा में स्थित है। दक्षिणेश्वर काली मंदिर कोलकाता पश्चिम बंगाल में स्थित है। सोमनाथ मंदिर हाईलाइटेड है, जानते हैं आप लोग, गिर सोमनाथ गुजरात में स्थित है। कैलाश मंदिर एलोरा महाराष्ट्र में स्थित है। आगे चलते हैं हम लोग, हमारे तरफ से दोस्तों आप लोगों को हंड्रेड परसेंट दिया जा रहा है। अब आपकी जिम्मेदारी आगे है कि आप क्या करते हैं। अगला क्या है, त्र्यंबकेश्वर मंदिर जो कि नासिक महाराष्ट्र में है। महाबलेश्वर मंदिर महाराष्ट्र में है। दिलवाड़ा जैन मंदिर माउंट आबू राजस्थान में है। मीनाक्षी मंदिर मदुरई तमिलनाडु में है, मोस्ट इंपॉर्टेंट मीनाक्षी मंदिर। अगला क्या है, जगन्नाथ मंदिर पुरी ओडिशा में है। वेंकटेश्वर मंदिर तिरुपति आंध्र प्रदेश में है। कहाँ पे? तिरुपति आंध्र प्रदेश में। अगला क्या है दोस्तों, नटराज मंदिर जो कि चिदम्बरम तमिलनाडु में है। रामेश्वरम मंदिर तमिलनाडु में है। और खजुराहो मंदिर मोस्ट इंपॉर्टेंट छतरपुर मध्य प्रदेश में। इतना कंप्लीट कर लेते हैं तो यहाँ से ना आपके क्वेश्चन मिस होंगे और ना ही गलत होंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा कहाँ से उठाया गया है, क्वेश्चन क्या रखा गया है, स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक लाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो राजस्थान है। यानी करंट को अपडेट किया गया है यहाँ पे। हम लोगों ने यूपी करंट देखा था, यूपी स्पेशल जीके देखा था, ये नेशनल लेवल के करंट अफेयर्स यहाँ पे सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन देखा, उनका आंसर दिया। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को एक साथ कवर करेंगे। चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। यहाँ पे नोट देख लीजिएगा जो इसी क्वेश्चन से है। क्वेश्चन रखा गया था, स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक लाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना? तो राजस्थान है। नोट देखिएगा, स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक लाने वाला राजस्थान भारत का पहला राज्य बन गया है। स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक राजस्थान के निवासियों को निजी प्रतिष्ठानों सहित अस्पतालों, क्लिनिकों और प्रयोगशालाओं में मुफ्त इलाज का अधिकार प्रदान करता है। ध्यान रखेंगे। ये हो गया हमारा पहला क्वेश्चन। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या है दोस्तों, हाल ही में किस 2023 का ब्रिटिश अकादमी पुरस्कार दिया गया है? किससे दिया गया है? तो नंदिनी दास को दिया गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस मेट्रो ने ग्रीन वर्ल्ड अवार्ड 2023 जीता है? तो चेन्नई मेट्रो। मोस्ट क्वेश्चन है, सुपर क्वेश्चन कह लीजिए। हाल ही में किस मेट्रो ने ग्रीन वर्ल्ड अवार्ड 2023 जीता है? तो चेन्नई मेट्रो है। नोट देख लेंगे इसका। यूनाइटेड किंगडम के ग्रीन ऑर्गेनाइजेशन ने चेन्नई मेट्रो रेल लिमिटेड को ग्रीन वर्ल्ड अवार्ड 2023 प्रदान किया है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में उनचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो हिरोशिमा जापान में किया गया। कहाँ पे? हिरोशिमा जापान में। संस्करण ये उनचासवां था। भारत की तरफ से अध्यक्षता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा की गई। जी सेवन में शामिल होने वाला अंतिम सदस्य कौन सा है? तो कनाडा है। पहला जी सेवन शिखर सम्मेलन फ्रांस 1975 में हुआ था। जी सेवन शिखर सम्मेलन 2022 जर्मनी में हुआ और जी सेवन जो हमारा क्वेश्चन था शिखर सम्मेलन 2023 हिरोशिमा नागा जापान में किया गया और जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 इटली में किया जाएगा। इससे भी आप लोग अपडेट रहेंगे। जहां जितने फैक्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है उनको मिस नहीं किया जा सकता। आपको बहुत ज़्यादा फैक्ट नहीं दिए जा रहे हैं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है जहां से क्वेश्चन पूछे जाने उनको मिस भी नहीं किया जा सकता। हम जानते हैं दोस्तों कि हम बहुत ज़्यादा सब कुछ नहीं पढ़ सकते, ना सब कुछ पढ़कर याद रख सकते हैं, ना सब कुछ पढ़कर हम एग्जाम हॉल में जा सकते हैं, वहाँ परफॉर्मेंस कर ही कर सकते हैं। लेकिन जो इंपॉर्टेंट है, जो हमारे सिलेबस में मेंशन है, जहाँ से क्वेश्चन आने की संभावना है, उनको मिस भी नहीं कर सकते। एक एक क्वेश्चन हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, सूचकांक यानी कि इंडेक्स से उठाया गया। कहाँ से? इंडेक्स से उठाया गया। क्वेश्चन क्या रखा गया है? वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 यानी कि विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट 2023 में भारत किस स्थान पर रहा? तो 126वें स्थान पर रहा। अब नोट देख लेंगे इसका, जहां से और क्वेश्चन बन सकता है मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो दोस्तों वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 में एक सौ सैंतीस देशों की सूची में फिनलैंड प्रथम स्थान पर, वह अफगानिस्तान अंतिम पायदान पर रहा। भारत किस स्थान पर रहा? एक सौ छब्बीसवें पर रहा। एक सौ सैंतीस टोटल देश शामिल किए गए थे, यानी भारत की स्थिति भी बहुत अच्छी खासी नहीं है। अगला क्या है? खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 की पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर किन तीन राज्यों को स्थान प्राप्त हुआ? तो महाराष्ट्र, हरियाणा और मध्य प्रदेश। सुपर क्वेश्चन ध्यान रखेंगे, पहले क्वेश्चन को समझ लीजिए। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 की पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर तीन का पूछा गया। अब ये की पूछा जाए टॉप पर कौन है, शीर्ष पर कौन है, तो महाराष्ट्र हो जाएगा। लेकिन क्रम से कभी पूछ लिया जाए तो सबसे पहले महाराष्ट्र, फिर हरियाणा, उसके बाद मध्य प्रदेश का नंबर है।
अगला क्वेश्चन देख लेंगे, ये भी सुपर है। हाल ही में बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित किया गया? तो ये नाडी शहर फिजी में किया गया है। अगला है, Mathrubhumi book of the year 2023 पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो डॉक्टर पैगी मोहन को किया गया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग कहाँ से दोस्तों। क्वेश्चन रखा गया है, गोल्डन बुक अवार्ड 2023 से किसे सम्मानित किया गया? राखी कपूर को। नेक्स्ट, हाल ही में एनजीटी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव हैं। एनजीटी का फुल फॉर्म भी ध्यान रखेंगे, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी कि राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण। अगला क्या है, हाल ही में किस राज्य ने लाडली लक्ष्मी 2.0 पॉपुलर योजना है, लाडली लक्ष्मी 2.0 नामक योजना को शुरू किया है? तो मध्य प्रदेश के द्वारा। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य के द्वारा मेरा बिल मेरा अधिकार योजना की शुरुआत की गई है? तो हरियाणा राज्य सरकार के द्वारा किया गया है। और लास्ट क्वेश्चन है करंट से, भारत का पहला ड्रोन प्रशिक्षण केंद्र किस राज्य में खोला जाएगा? तो तमिलनाडु में। कहाँ पे? तमिलनाडु में। ये आपके दोस्तों करंट के क्वेश्चन है। चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हिस्ट्री से आ रहा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, देखिए किस तरह से कवर किया गया है। क्वेश्चन रखा गया है, राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा दंतिदुर्ग ने। अब हम ऑप्शन बनाना चालू करें, एक एक क्वेश्चन डालें फिर विकल्प डालें, कोई अर्थ नहीं निकलेगा। एक ही सेट में मेरे एक हज़ार क्वेश्चन हम बना देंगे, दस घंटा आप पढ़ेंगे और कंफ्यूज हो जाएंगे, कोई भी क्वेश्चन पल्ले नहीं लगेगा। हम चाहते हैं कम से कम समय में अच्छे ढंग से दोस्तों स्ट्रेटजी की तरह आप बिल्कुल कंठस्थ होकर अपने दोस्तों एग्जाम्स को जा सकें, दे सकें, प्रिपरेशन कर सकें। ये तरह से दोस्तों इस क्वेश्चंस को यहाँ पे प्रिपेयर करके डाला जा रहा है। अब देखिए कई क्वेश्चन आपके किस तरह से एक साथ सॉल्व होने वाले हैं। क्वेश्चन रखा गया राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा दंतिदुर्ग ने। अब एक तरफ प्रमुख राजवंश, फिर संस्थापक और फिर राजधानी के नाम दिए गए हैं, यानी राजधानी को भी यहीं पे कवर कर लिया गया है, अलग से आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। पहला क्या है, हर्यक वंश, संस्थापक बिंबिसार थे, राजधानी राजगृह थी। नेक्स्ट है मौर्य वंश, संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य, राजधानी पाटलिपुत्र। फिर है शुंग वंश, संस्थापक पुष्यमित्र शुंगु और दोस्तों राजधानी पाटलिपुत्र। कहाँ पे? अब जैसे भी करें ट्रिक लगाएं, बार बार रट्टा मारे याद करने के लिए, याद तो करने ही होंगे क्योंकि क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और बेटर होगा अगर पीडीएफ लेते हैं तो मैं कहना चाहूँगा कि आप प्रिंट आउट निकलवाने का प्रयास करें, अंडरलाइन लगा के स्टडी करें, एक बार रिवीजन जरूर करें। आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, सातवाहन वंश। क्या है? सातवाहन वंश, संस्थापक सिमुक है, राजधानी प्रतिष्ठान है। गुप्त वंश संस्थापक श्रीगुप्त है, राजधानी पाटलिपुत्र है। वर्धन वंश संस्थापक पुष्यभूति है, राजधानी थानेश्वर है। गहड़वाल वंश संस्थापक चंद्रदेव है, राजधानी कन्नौज है। पल्लव वंश संस्थापक सिंह विष्णु है, राजधानी कांचीपुरम है। और राष्ट्रकूट वंश संस्थापक दंतीदुर्ग है, राजधानी मान्यखेट है। ये भी टॉपिक आप लोगों का पूरी तरह से कवर हो चुका है, केवल दो मिनट लगे होंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन कहाँ से उठा गया? हिंदी से आ गया दोस्तों, ध्यान देंगे आप लोग, हिंदी को भी इग्नोर नहीं करने हैं। क्वेश्चन क्या रखा गया है, मृतक की अंतिम क्रिया वाक्यांश का एक शब्द क्या होगा? तो अंत्येष्टि होगा। क्या होगा? अंत्येष्टि होगा। ध्यान रखेंगे, दो बात बोलूंगा यहाँ पे।
सबसे पहली बात, हिंदी के क्वेश्चंस आप लोग जब भी सॉल्व करें वर्तनी यानी स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होने चाहिए, इतना फोकस रखने का प्रयास करें। एग्जाम में समय के प्रेशर से दोस्तों चारों ऑप्शन लोग नहीं देखते और आंसर कर देते हैं, वो आंसर गलत हो जाते हैं। दो चार क्वेश्चन ऐसे ही गलत हो जाते हैं, दो चार क्वेश्चन का अर्थ आप जानते हैं, तो आते हुए क्वेश्चन को कम से कम ना जाने दें गलत, केवल अपनी तरफ से दोस्तों पूरी संभावना बरतें। तो आप पूरा क्वेश्चन देखें, सही बताने, सत्य बताने, गलत बताने, सत्य बताने हैं, कैसे बताने हैं, इन चीज़ों को यानी पूरा क्वेश्चन पढ़ें, क्योंकि हाईलाइटर नहीं होता, लास्ट में डाला जाता है कि इनमें से कौन सा सत्य बताना है, गलत बताना है। उसके बाद उनको देखें, चारों ऑप्शन एग्जैक्ट तरह से दोस्तों अच्छी तरह से बारीकी से चेक करें, फिर अपने आंसर देने का प्रयास करें। हिंदी में कम से कम दोस्तों इस तरह से आप इतना संभावना बरतेंगे तो क्वेश्चन आपके गलत होने की संभावना बिल्कुल ही ना के बराबर होगी। अब चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन रखा गया दोस्तों, वाक्यांश के अनेक शब्द एक तरफ दिया गया है, एक शब्द एक तरफ दिया गया है। चलिए शुरू करते हैं। पहला है, जो नष्ट ना हो सके, वाक्यांश का एक शब्द अनश्वर होगा। अगला है, आत्मा और परमात्मा का दो भाव न मानने वाला तो अद्वैतवादी होगा। नेक्स्ट है, जो वचन प्रकट करने योग्य ना हो तो वो अनिर्वचनीय होगा। ध्यान रखेंगे, रोजमर्रा में दोस्तों हम लोग थोड़ी से गलत शब्द बोल देते हैं, यानी कि स्पेलिंग मिस्टेक हमारे बोलने में रहती है और इसी को हम लोग सत्य मानते हैं। यही कारण है कि एग्जाम में क्वेश्चन हिंदी से गलत हो जाते हैं वर्तनी के कारण। नेक्स्ट, जो बिना वेतन के काम करता है वह वाक्यांश का एक शब्द अवैतनिक होगा। नेक्स्ट, जो अनुकरण करने योग्य है, वाक्यांश का एक शब्द अनुकरणीय होगा। नेक्स्ट है, जिसके पार न देखा जा सके, वाक्यांश का एक शब्द अपारदर्शी होगा। अगला है, जहाजों को रात्रि में मार्ग दिखाने वाला प्रकाश स्तंभ, वाक्यांश का एक शब्द आकाशदीप होगा। नेक्स्ट है, जिसे शास्त्र का ज्ञान न हो, वाक्यांश का एक शब्द आगम रहित होगा। अगला है, अतिथि की सेवा करने वाला, वाक्यांश का एक शब्द आतिथेयी होगा। क्या होगा? आतिथेयी होगा। आगे चलते हैं हम लोग। अगला क्या है दोस्तों, अपने ऊपर निर्भर रहने वाला, आत्मनिर्भर, मोस्ट इंपॉर्टेंट, अच्छी बात है। तत्काल कविता रचने वाला आशु कवि। नेक्स्ट, आत्मा और ईश्वर से संबंध रखने वाला आध्यात्मिक, जिसे विश्वास दिलाया गया हो आश्वस्त। नेक्स्ट, आलोचना करने वाला आलोचक, किसी देश के अंदर संबंध रखने वाला अंतर्देशीय। क्या होता है? अंतर्देशीय। थोड़ा और रह गया है, पुनः हम लोग दोस्तों क्या है अगला, जिसका संबंध उपन्यास से है, वाक्यांश का एक शब्द औपन्यासिक। नेक्स्ट है, जो इतिहास से संबंध रखता है, वाक्यांश का एक शब्द ऐतिहासिक। सेकंड लास्ट क्वेश्चन सीरीज का, गुरु के निकट रहने वाला विद्यार्थी, वाक्यांश का एक शब्द अंतेवासी, और जो विलंब से काम करे, वाक्यांश का एक शब्द दीर्घसूत्री। क्या? दीर्घसूत्री। तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न, जिनको यहाँ पे हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दी जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.